भारत माता की। क्यों भाई, जम्मू वालों की आवाज को क्या हो गया है? अरे धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली बार आया हूं, ऐसे बोलोगे क्या? मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, Jammu Kashmir में विकास के संकल्प की मुट्ठी भींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित मेरे मित्र, बोलो भारत माता की। मेरे मित्र और भारतीय जनता पार्टी के नेता श्रीमान धर्मेंद्र प्रधान जी, जिन्होंने Jammu Kashmir के अंदर विकास के युग का नया आगाज किया है, ऐसे हमारे एलजी श्री मनोज सिन्हा जी, यहीं के लोकप्रिय सांसद और केंद्र के मंत्रिपरिषद में मेरे साथी जितेंद्र सिंह जी, गृह सचिव श्रीमान अजय कुमार भल्ला जी, हमारे सांसद महोदय, और आज इतने दिनों के बाद जिनको मिलने के लिए मैं आया हूं, ऐसे जम्मू के मेरे प्यारे भाई और बहनों। मित्रों, कल से मेरे मन में एक बहुत बड़ा टेंशन चल रहा था कि बारिश हो रही है, मौसम ठीक नहीं है, मैदान में पानी भर गया है, शायद मैं आपको मिल पाऊंगा या नहीं मिल पाऊंगा। मगर माता वैष्णो देवी की कृपा देखिए, धूप निकल आई है और आप सब मेरे सामने। मित्रों, आज एक पवित्र दिन है, पंडित प्रेमनाथ डोगरा का, प्रेमनाथ जी का जन्मदिन, और हम सब जम्मू के लोग छोड़िए, पूरे भारत के लोग प्रेमनाथ डोगरा जी को कभी भुला नहीं सकते। ये वो महान शख्सियत थी जिसने प्रजा परिषद की स्थापना कर कर श्यामा प्रसाद जी के साथ एक देश में दो निशान, दो विधान, दो प्रधान नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे का नारा दिया था। और आज उसी दिन पर आज हम सब लोग यहां एकत्रित आए हैं। जहां पर भी प्रेमनाथ जी की आत्मा होगी, श्यामा प्रसाद जी का आत्मा जहां पर भी होगा, ऊपर से हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को लाख लाख अभिनंदन और आशीर्वाद।
मित्रों, आज मैं जम्मू में आया हूं। सबसे पहले यह कहने आया हूं कि जम्मू वालों के साथ अन्याय का समय समाप्त हो चुका है। अब कोई आपके साथ अन्याय नहीं कर सकता। सालों तक अन्याय झेला है आप, मगर कोई अब अन्याय नहीं कर सकता। विकास दोनों का साथ में होगा, कश्मीर का भी होगा, जम्मू का भी होगा। दोनों मिलकर भारत को आगे बढ़ाने के लिए एक साथ प्रयत्न करेंगे। किसी को अन्याय नहीं हो, इस प्रकार का शासन नहीं चलेगा। और मैं आज इस भूमि पर जब आया हूं तब मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि यहां पर जो विकास का युग शुरू हो रहा है, विकास के युग में खलल पहुंचाने वाले खलल डाल रहे हैं, मगर मैं आप सबको विश्वास दिलाने आया हूं, विश्वास रखिएगा, विकास के युग में कोई खलल नहीं डाल पाएगा। Jammu Kashmir के विकास को कोई रोक नहीं पाएगा। मित्रों, पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मोदी जी ने एक ऐतिहासिक निर्णय किया। सालों से एक अन्यायी धारा को खत्म किया, तीन सौ सत्तर और पैंतीस से हटी और जम्मू और कश्मीर के लाखों लाखों नागरिकों को अपने अधिकार प्राप्त हुए। भाई मनोज सिन्हा ने कहा, पहले मेरे सिख भाइयों को, खत्रियों को, महाजनों को भूमि खरीदने का अधिकार नहीं था। जो शरणार्थी वहां से यहां आए थे उनके अधिकार नहीं थे। वाल्मीकि भाई के अधिकार नहीं थे। मेरे गुर्जर भाइयों को रिजर्वेशन नहीं मिलता था, पहाड़ियों को रिजर्वेशन नहीं मिलता था। मिलता था क्या? मिलता था। किसी को डरने की जरूरत नहीं है। भारत के संविधान के सारे अधिकार मेरे गुर्जर भाइयों और पहाड़ियों को मिलने वाले हैं, कोई रोक नहीं सकता। महिलाओं को अधिकारों को रोक रखा, इसको भी मोदी जी ने एक साथ दिया। श्रमिकों को हितों की रक्षा के लिए मिनिमम वेज एक्ट को लागू किया, सफाई कर्मचारी एक्ट को लागू किया, दलितों के और ट्राइबल पर के अधिकारों के लिए, उनके हितों की रक्षा के लिए, अत्याचार रोकने के लिए सख्त कानून लाए। जो मेरे आदिवासी भाई जंगल के अंदर रह रहे हैं उनको जमीन के पट्टे का अधिकार भी ये भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने दिया है। मित्रों, मैं जब यहां आया हूं तब आज ढेर सारे चीजों का उद्घाटन हुआ है। मनोज जी ने विस्तृत रूप से इसकी मीमांसा करी है। मैं कुछ चीजें जरूर कहना चाहता हूं। एक जमाना था कि Jammu Kashmir के अंदर कहने को पांच मगर चार मेडिकल कॉलेज थे। आज मैं आपको बताने आया हूं कि Jammu Kashmir के अंदर सात मेडिकल कॉलेजों का स्थापना हो चुका है नए, और दो और होने वाले, पांच चालू हो चुके हैं। पहले पांच सौ पहले पांच सौ विद्यार्थी यहां से एम बी बी एस कर सकते थे, अब लगभग दो हज़ार विद्यार्थी यहां एम बी बी एस कर पाएंगे। किसी को कहीं पर भी जाने की जरूरत। आज आईआईटी का एक कैंपस का उद्घाटन हुआ। मैं मन की बात बताना चाहता हूं मित्रों, मैं स्वयं अचंभित हूं। ढेर सारे कैंपस में मैं गया हूं, इस प्रकार का आधुनिक आईआईटी का कैंपस मैंने नहीं देखा। और धर्मेंद्र भाई ने मोदी जी के नेतृत्व में जो नई शिक्षा नीति आई है, इसका शुभारंभ भी आज प्रेमनाथ डोगरा के जन्मदिन के दिन किया। आईआईटी, आईआईएम और एम्स तीनों संस्थान मिलकर नए प्रकार के कोर्स की रचना कर कर एक दूसरे के पूरक कैसे बनेंगे, इसकी चिंता की। और मित्रों, मैंने तीनों डायरेक्टरों के साथ चलते चलते बात करी है कि भाई ये बात सही है, आपकी आईआईटी में दो हज़ार बच्चे आएंगे, मगर मेरे Jammu Kashmir के कितने आएंगे? तो उन्होंने कहा साहब ये तो ओपन एग्जाम होता है, Jammu Kashmir के बच्चे देश में कहीं पर भी जा सकते हैं, देश का कोई भी बच्चा यहां आ सकता है। मेरे को होना तो ऐसा ही चाहिए, परंतु क्या हम सैटेलाइट कैंपस खोलकर Jammu Kashmir के बच्चों का ट्रेनिंग कर सकते हैं, जिससे ज्यादा से ज्यादा Jammu Kashmir के बच्चों का एडमिशन यहां पर हो जाए? तो उन्होंने भरोसा दिलाया है कि हम करेंगे। मित्रों, कल एक अभिनव प्रयोग मैंने देखा, पैंतालीस सौ यूथ क्लब यहां खोले गए हैं। पैंतीस हजार युवाओं से मैंने बातचीत की, किसी को रोजगारी मिली है, किसी को शिक्षा मिली है, किसी को स्किल अपग्रेडेशन के फायदे मिले हैं। वो लोग समाज सेवा के काम में जुटे हैं। मैंने भी उनको कहा कि आप लोग ढूंढ लीजिए, आपके गांव में एक भी माता, एक भी बहन, एक भी महिला गैस के सिलेंडर बगैर की है तो आप जरूर पत्र लिख दीजिए। हम नहीं चाहते Jammu Kashmir की एक भी माता के घर में गैस का चूल्हा न हो। हम नहीं चाहते Jammu Kashmir के एक भी नागरिक के घर में बिजली का कनेक्शन न हो। हम नहीं चाहते Jammu Kashmir के एक भी नागरिक के घर में नल से शुद्ध पीने का पानी न आता। अगर ये पैंतालीस हजार युवा Jammu Kashmir के गरीबों की सेवा में लगते हैं तो मैं आपको बताता हूं, दहशतगर्द कुछ नहीं बिगाड़ सकते मित्रों, कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये युवा देखते देखते Jammu Kashmir को बदल देंगे। मित्रों, इसके साथ साथ रोजगारी की दिशा में पच्चीस हजार सरकारी नौकरियां सर्विस सिलेक्शन बोर्ड द्वारा दे दी गई है। आज के दिन ही सात हजार लोगों को नियुक्ति पत्र अलग अलग प्रकार के देने का काम इसी मंच पर किया गया है। हमारे संचालक महोदय थोड़े कंफ्यूज थे, आंकड़ा टुकड़े टुकड़े बताते थे। मैं बता देता हूं, आज आपके सामने ही सात हजार लोगों को अलग अलग प्रकार के नियुक्ति पत्र, रोजगारी के काम के पत्र दे दिए गए। मित्रों, निवेश के चलते पांच लाख नए रोजगार उत्पन्न होने वाले हैं। अभी श्री जयपुरिया आए थे, उनका पांच सौ करोड़ का निवेश जम्मू में होने वाला है। अब तक जम्मू और कश्मीर मिलकर जम्मू में सात हजार, कश्मीर में पांच हजार करोड़ का निवेश का भूमि का आवंटन कर दिया। जब हम नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी लेकर आए तब मजाक उड़ाते थे। मैं नाम लेना नहीं चाहता, ये तीन परिवार वाले जो शोषण करे हैं ना सालों तक आपका, करे या नहीं करे? अरे जोर से बोलो, करे या नहीं करे? ये मजाक उड़ाते थे, कौन आएगा यहां? ये मोदी जी का कमाल है, बारह हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आ गया है। मैं बताता हूं, इक्यावन हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट दो हजार बाईस के पहले आ जाएगा। पांच लाख जम्मू के पांच लाख जम्मू के युवाओं को इससे रोजगारी मिलने वाली। नौ मेडिकल कॉलेज, पंद्रह nursing college, I I T, N I T, I I M, NIFT, I I M C, दो cancer institute, political college, polytechnic college, B S C nursing college, ढेर सारे इंस्टीट्यूशन यहां छापे बनाए गए हैं। आप मुझे एक बात करिए, कल ये तीन परिवार वाले मुझे सवाल पूछ रहे थे कुछ कि क्या देकर जाओगे? भाई मैं तो हिसाब लेकर आया हूं, क्या देकर जाएंगे बताता भी हूं, मगर सत्तर साल आपके तीन परिवारों ने राज किया, आपने क्या दिया इसका हिसाब लेकर आओ भाई। Jammu Kashmir की सरकार आपका हिसाब मांग रही। मोदी जी ने प्रधानमंत्री बनते ही पचपन हजार करोड़ रुपए का पैकेज दिया था और पचपन हजार करोड़ रुपए के पैकेज में से पैंतीस हजार रुपया खर्च हो चुका है, इक्कीस योजनाएं समाप्त हो चुकी है। इक्कीस। आप हमारा हिसाब मांगते हैं।
आपने अपने परिवार के अलावा किसी की चिंता की है क्या? की है जम्मू वालों बोलो जरा, की है क्या? जम्मू को अन्याय किया या नहीं किया? मित्रों, ये मोदी जी का शासन है, ना किसी को न्याय होगा, ना किसी का तुष्टिकरण होगा, एपिसमेंट भी किसी का नहीं होगा। मित्रों, औद्योगिक विकास बढ़ाने के लिए भी आज यहां पर योजनाएं की गई है। चतुर्थ श्रेणी की नियुक्ति के लिए भी पत्र दिए गए हैं। पंचायत लेखा सहायकों की भी नियुक्ति हुई है। मुमकिन के तहत पाँच सौ वाहनों का अंदर कहीं दूर खड़े करे हैं, पाँच सौ वाहन जम्मू के युवाओं को दिए हैं जो उनकी रोजगारी का काम करेंगे। तेजस्वी जी के तहत दो हज़ार महिला उद्यमियों को सहायता दी है। पंद्रह हजार पंद्रह हजार रेहड़ी पटरी धारकों को दस हजार रुपए का सिर्फ छह प्रतिशत में लोन देने का काम आज ही हुआ है। एक हजार लोगों को वन अधिकार प्रमाण पत्र दिया है। पचास युवाओं को विभिन्न प्रकार के उपक्रमों के साथ जोड़ा गया है। वॉलीबॉल और बास्केटबॉल की रोलिंग ट्रॉफी तैयार की शुरू की गई है। बागे भोर में आज पर्यावरण का शुभारंभ लगभग साढ़े छह करोड़ के साथ अट्ठाईस एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ सबसे बड़ा उद्यान बनाने की शुरुआत हुई है। एक सौ चार सेंट्रलाइज हेल्थ हेल्पलाइन का शुरुआत हुआ है। गर्ल्स हॉस्टल डिग्री और कॉलेज पलोरा का लगभग साढ़े बारह करोड़ से आज उसका भूमि पूजन हुआ है और दो सौ बहत्तर परियोजनाओं के तहत दो हज़ार करोड़ के रोडों का भी आज ही भूमि पूजन करने का काम किया है। मित्रों, एक ही दिन में अगर मैं बताता हूं तो लगभग लगभग पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा विकास के काम आज आपके सामने ही इसी मंच पर जम्मू के लिए घोषित किए हैं। और ये, ये तीनों तीनों परिवार के शासन का योग कर दो ना तो भी पंद्रह हजार करोड़ नहीं होंगे। मित्रों, जहां तक सुरक्षा का सवाल है, कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं, मैं उनको कुछ आंकड़े देना चाहता हूं। दो हज़ार चार से चौदह के बीच में दो हज़ार इक्यासी नागरिकों की मृत्यु हुई। प्रतिवर्ष दो सौ आठ नागरिक मारे गए और दो हज़ार से चौदह से इक्कीस तक सितंबर तक दो सौ उनचालीस नागरिकों ने अपनी दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से जान गंवाई है। दो सौ आठ की जगह प्रतिवर्ष तीस है। मगर मैं आपके सामने ये बात कहने आया हूं, तीस आंकड़ा कम है मगर हमें संतोष नहीं है। हम ऐसी स्थिति का निर्माण करना चाहते हैं कि एक भी व्यक्ति की जान यहां पर न जाए और दहशतगर्दी पूर्णतया समाप्त हो। मित्रों, आरक्षण का जहां तक सवाल है, अनुसूचित जनजाति समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षण नहीं था। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटें आरक्षित होने वाली है, इसका आयोग बन गया है। ओबीसी की जातियां भी अब तय होने वाली है। पहाड़ी जनजाति समुदायों के लिए चार परसेंट आरक्षण दे दिया गया है। आपका आपका नुमाइंदा भी अब असेंबली में गौरव के साथ बैठेगा और मंत्री बनकर आपके बीच में आने वाला है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास जो निवासी बसते हैं उनके लिए भी आरक्षण कर दिया गया है। मेरे गुर्जर भाइयों के लिए भी कुछ समय में आरक्षण की व्यवस्था हो जाने वाली है। जहां तक उपलब्धियों का सवाल है, दिल्ली से कटरा तक अमृतसर के रास्ते छह लेन एक्सप्रेसवे का काम चल रहा है। लगभग लगभग पर्यटन के लिए जम्मू को आजादी के बाद पहली बार कंसंट्रेशन करने का काम किया गया है। धार्मिक पर्यटन की सर्किटों का विकास हो रहा है और सिर्फ जम्मू क्षेत्र के अंदर मार्च महीने में सिर्फ जम्मू क्षेत्र के अंदर बासठ हजार यात्री देश के और अंतर्राष्ट्रीय आए हैं। ये अब तक का रिकॉर्ड है मित्रों। अब तो कुछ समय के अंदर ही जब जम्मू वाले दिल्ली जाते थे ना, तो बच्चों को मेट्रो ट्रेन में बिठाते थे कि बेटा चल मैं तुझे मेट्रो में बिठाता हूं। मैं जम्मू की माताओं बहनों को कहने आया हूं, दो साल के बाद मेट्रो में बिठाने के लिए आपके बच्चों को दिल्ली नहीं ले जाना है, मेट्रो ही जम्मू में आ जाए। जम्मू और श्रीनगर के अंदर मेट्रो की शुरुआत होने वाली है और बहुत बड़ी भूमि जम्मू एयरपोर्ट के लिए आवंटित कर दी गई है। एयरपोर्ट का विकास भी सात सौ करोड़ के रुपयों के साथ होने वाला है। कल एक हेलीकॉप्टर पॉलिसी की घोषणा करी है Jammu Kashmir सरकार। हर जिले में हेलीकॉप्टर का हेलीपैड बनाने जा रही है। प्राइवेट लोग इन्वेस्ट करेंगे और हर जिले को अलग अलग यात्रा स्थानों के साथ जोड़ने का काम और जम्मू से हर जिले को जोड़ने का काम, यात्रिकों को पहुंचाने का काम ये हेलीपैड सर्विस के द्वारा होने वाला है। मित्रों, Jammu Kashmir के गांवों को बीस बाईस घंटा बिजली उत्पन्न कर, उपलब्ध कराने के लिए ये चार वर्ष जो मोदी जी के थे उसमें पैंतीस हजार करोड़ रुपए की, कितना मैं बोलता हूं फिर से बोलो, पैंतीस हजार करोड़, कितना सुनाई नहीं पड़ता है।
पैंतीस हजार करोड़ रुपए की उत्पादन जल विद्युत करने के लिए कई सारे प्रोजेक्ट कमीशन के कारण ये तीन परिवार जो रोक कर बैठे थे, मोदी जी ने और एलजी साहब ने चालू कर दिया है मित्रों, पैंतीस हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट। मित्रों, इससे पकादुल छह सौ चौबीस मेगावाट, कीरू शुरू हो चुकी है, तीन सौ चालीस मेगा मेगावाट वाली दुलहस्ती दो, तीन सौ नब्बे मेगावाट की किरथाई, नौ सौ तीस मेगावाट की किरथाई दो, आठ सौ पचास मेगावाट की राटले और अठारह सौ छप्पन मेगावाट की साकले कोटे की योजना शुरू होने जा रही है। मित्रों, ये बताता है कि मोदी जी के दिल में Jammu Kashmir के नागरिकों का प्रायोरिटी कितना है। मित्रों, मैं आपको दो घटना जरूर बताना चाहता हूं। कोरोना आया, पूरा विश्व झंझोड़ कर रहे हैं और वो सब लोग सोचने लगे कि भारत जैसा देश कोरोना का मुकाबला कैसे करेगा। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा थोड़ा वीक था, मगर मोदी जी ने विश्व में सबसे अच्छे तरीके से कोरोना का मुकाबला कर कर सबसे कम मृत्यु दर भारत के अंदर है। अभी तो मैंने भारत की बात करी, भाई मुझे एक सवाल पूछना है, मुझे बताओ आप, देश में सबसे पहले शत प्रतिशत टीका किस राज्य का लग गया, बताओ तो। बोलो, अरे जोर से बोलो। जम्मू और कश्मीर का, क्योंकि मोदी जी के दिल में जम्मू और कश्मीर बसा है मित्रों। मोदी जी के दिल में शत प्रतिशत टीकाकरण हो चुका है और दूसरा टीका भी पचास प्रतिशत से ज्यादा जनता का देने का काम हो चुका है। देखते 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 दूसरा टीका भी शत प्रतिशत हो जाएगा। और दूसरा, मोदी जी एक योजना लाए हैं, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना, जिसके तहत देश के गरीबों को, देश के साठ करोड़ गरीबों को, एक सौ तीस करोड़ की आबादी में से साठ करोड़ को पांच लाख तक का सारा आयुष्य का खर्चा, अपना स्वास्थ्य का खर्चा, आयुष्य बचाने के लिए का खर्चा भारत सरकार उठाती है। मालूम है ना आपको? मगर Jammu Kashmir पूरे देश में एक अकेला राज्य है ये जिसमें ये योजना सिर्फ गरीबों के लिए नहीं है, Jammu Kashmir के हर नागरिक के लिए सेहत और आयुष्मान भारत में पांच लाख रुपए का फायदा हो गया।
ये बताता है कि मोदी जी के मन में Jammu Kashmir के लिए कितना लगाव। सभी घरों में गैस पहुंचाया है, सभी घरों में शौचालय पहुंचाया है, सभी घरों में बिजली पहुंचाई है, सभी घरों के अंदर रोजगारी पहुंचाने के काम भी हमने शुरू किए हैं। हमने खादी ग्राम उद्योग बोर्ड के द्वारा मधुमक्खी के बक्से और इलेक्ट्रिक चाक के जरिए लगभग लगभग और भी योजना है, पांच लाख बहनों को काम के साथ जोड़ने का काम हमने किया है। और सबसे ज्यादा प्रति व्यक्ति अगर देखें तो ऑक्सीजन प्लांट भी यहां पर हमने देने का काम न भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। सौभाग्य, इंद्रधनुष, उज्ज्वला और उजाला, इसमें शत प्रतिशत वृद्धि ली है। Jammu Kashmir के ग्यारह लाख सतानवे ग्यारह लाख सतानवे हजार किसानों को छह हजार रुपया पहुंचता है। मुद्रा योजना का लक्ष्य शत प्रतिशत प्राप्त कर दिया गया है। और मित्रों, सबसे बड़ी बात, Jammu Kashmir के अंदर ग्रास रूट लेवल की लोकतंत्र को स्थापित करने का काम इस देश के प्रधानमंत्री ने किया। सत्तर साल तक सत्तर साल तक के तीन परिवार वाले क्या दिए Jammu Kashmir को? सितासी विधायक, छह सांसद, यही ना। मोदी जी ने तीस हजार लोगों को चुने हुए प्रतिनिधि बनाने का काम किया है। हर गांव के अंदर पंचायत बनी है, हर तहसील के अंदर तहसील पंचायत बनी है, हर जिले के अंदर जिला पंचायत बनी है। अब ये तीन परिवारों की दादागिरी नहीं चलेगी। मैं बताता हूं, मेरा पंच सरपंच भी भारत क्या सरकार का मंत्री बन सकता है, Jammu Kashmir का मुख्यमंत्री बन सकता है। ये मेरे पहाड़ वाले हैं, बैठे हैं पहाड़ी भाई यहां पर, उनके यहां से चुनाव कभी ये नहीं जीतते थे। अरे मैं आपको कहने आया हूं, आपके यहां से चुनाव जीतने वाला Jammu Kashmir का मुख्यमंत्री भी बन सकता है, अब कोई नहीं रोक सकता। मित्रों, Jammu Kashmir के अंदर लोकतंत्र को प्रस्तावित करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और ये लोकतंत्र प्रस्तावित होते ही Jammu Kashmir में फिर से एक बार सामान्य स्थिति पैदा होगी। मित्रों, हम सभी के लिए और मेरे और आपके लिए विशेष रूप से एक स्वप्न था कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी का स्वप्न पूरा हो।
हमारा स्वप्न था कि श्यामा प्रसाद जी का बलिदान जिस चीज के लिए आया है वो दिन हमारे जीवन में आप देख पाए। मैं आप सबको कहता हूं, मोदी जी के कारण ही आज हम वो दिन देख पाए हैं कि आज श्यामा प्रसाद मुखर्जी का स्वप्न पूरा हो रहा है। मैं जम्मू वाले को कहना चाहता हूं, मोदी जी ने विकास की प्रक्रिया चालू की है। जम्मू वाले चट्टान की तरह इसके साथ खड़े हैं या नहीं खड़े हैं, बताइए जोर से, जो और जोर से बताइए, खड़े हैं या नहीं खड़े? मित्रों, ये Jammu Kashmir के अंदर मित्रों ये Jammu Kashmir के अंदर विकास का युग जो शुरू हुआ है उसको कोई रोक नहीं सकता। और मैं फिर से एक बार रिपीट करके मेरी बात को समाप्त करना चाहूंगा, ये मंदिरों की भूमि है, मां वैष्णो देवी की भूमि है, प्रेमनाथ डोगरा की भूमि है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी की बलिदान भूमि है। मैं यहां कहकर जाता हूं, Jammu Kashmir की शांति में खलल लगाने वालों को हम कभी सफल नहीं होने देंगे, इस बात का आप विश्वास है। मित्रों, दो घंटा लेट होने के बाद भी इतनी बड़ी संख्या में आप लोग यहां पधारे, खराब मौसम होने के बावजूद भी पहाड़ पधारे, पहाड़ से भी मेरे इतने सारे भाई आए हैं। मैं सभी का Jammu Kashmir प्रशासन की ओर से धन्यवाद करता हूं। मेरे साथ आज गगनभेदी नारा लगना चाहिए, कश्मीर से कन्याकुमारी तक आवाज जानी चाहिए कि कश्मीर में नए युग की शुरुआत हुई है। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ पीछे तक सभी लोग। कश्मीर के विकास के संकल्प की मुट्ठी भींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे।